पूनीत वर आज मैं फिर से आपके लिए लेकर आया हूँ एक बेहधी डरावनी और खौफनाक भूतिया कहानी जो आपको भी अंदर तक डरा देगी आज मैं आपको कहानी सुनाने वाला हूँ एक भूतिया पैंसिल की यकीनन आपने कई कहानिय सुनी होगी छालावों की, चुडैलों की, डायनों की, भूतिया घर, भूतिया जमीन लेकिन आज मैं आपके लिए एक अतरंगी कहानी लेकर आया हूँ भूतिया पैंसिल की और उस पैंसिल ने मनीश की क्या हालत कर दी इस वीडियो के अंत तक आपको पता चल जाएगा और शायद इस वीडियो को देखते देखते आपकी कई बार हसी भी निकल आए और आपको डर भी लगे ये कहानी ही कुछ ऐसी है अब इस कहानी को सिधा शुरू करते हैं तो ये कहानी है जारखंड के रहने वाले मनीश की जारखंड के एक छोटे से गाउ में मनीश रहते हैं और उन्हें काम करना बहुत ज़्यादा पसंद है वो गाउ में भी जिसके घर में काम होता काम करवाने के लिए चले जाते वहाँ कोई भंडारा होता तो सेवा के लिए चले जाते लेकिन वो ये काम भी अपने स्वार्थ के लिए कर रहे थे क्योंकि उनके पिता कहा करते थे हम लोगों की भलाई करते हैं तो भगवान हमारे साथ अच्छा करते हैं अब मनीश ने बहुत सारे सरकारी नौकरी के फॉर्म भरे हुए थे टेस्ट दिये हुए थे लेकिन उनके सरकारी नौकरी लग नहीं रही थी वो क्या करते हर चेज कर ली थी उन्होंने लेकिन नौकरी नहीं लग रही थी सरकारी नौकरी लग जाती तो वो सेट हो जाते अब यहां पर छोटे मुटे काम कर एक घर का गुजरा चला रहे थे, वो काफी गरीब थे, उनके पास ज़्यादा पैसे नहीं थे, इसलिए वो कभी कभी बाबाओं के पास चले जाते, कोई मजार में चले जाते, मंदिर में भी हर मंगलवार को वो माथा टेकने के लिए जाया करते थे हनुमान जी का, वो हर जगे जाती, उन्हें जहां भी कुछ नजर आता, वो वहाँ पर पहुंच जाते, अब मनीश ये सोचा करता था, क्या करे जिससे उसकी जिन्दगी सैटल हो जाए, तो उसे अपने गाओं के पास एक बाबा का पता चला, वो बाबा वहाँ पर ध्यान लगाने के लिए आया हुआ था, और वहाँ एक पेड़ के पीछे पिछले साथ दिनों से बैठा हुआ था, अब आसपास के गाओं में ये बात फैल गई थी, लेकिन उसके शरीर से बहुत ज़्यादा बदबुआ रही थी, कई तो उस बाबा को पागल समझ रहे थे, अब मनीश सोच रहा था, उस बाबा के पास जाकर बात करके आओ, शायद उसके पास कोई शक्तियां हो, साथ दिन से उसने कुछ खाया नहीं है, तो मनीश सीधा उस बाबा के पास पहुँच गया, ना उसने सोचा कि असल में वो ध्यान कर भी रहा है, वो असली बाबा है भी या नहीं, या वैसे ही कोई पाखंडी यहां पर लोगों को बेवकूब बना रहा है, उसने किसी की बात तक नहीं सुनी और सीधा उस बाबा के पास पहुँच गया, वक्त रात का था, क्योंकि दिन के वक्त वो बाबा जातर ध्यान में रहता, और रात को थोड़ा बहुत हिलता था, लोग आस पास के जो भी निकल कर जाते, वो कहते कि बाबा का चेहरा भायनक हो जाता है, इसलिए डर कर वहां से भाग जाते, अब रात के वक्त ही मनीश उस बाबा की पास चला गया था, वो बाबा आँखें खोल कर सांस ली रहा था, और बहुत ज़्यादा थका हुआ लग रहा था, जब मनीश उसके पास गया, मनीश पूछने लगा, अब बहुत ज़्यादा थके हुए हैं, अब बदबू भी बहुत ज़्यादा आ रही थी, तो मनीश ने अपने नाग पर इस तरह से उंगली रखी हुई थी, और बाबा भी पहचान गया था कि कई दिनों से वो नहाया नहीं है, इसलिए बदबू बहुत ज़्यादा रही है, अब कोई और बाबा से बात नहीं करना चाहता था, क्योंकि बाबा इतना गंदा था, रात का वक्त था, अव्वाए फैली हुई थी, मनीश बात कर रहा था, तो बाबा को भी खुशी हुई, भाई कोई बात करने के लिए पास तो आया, लेकिन मनीश अपने स्वार्थ के लिए आया था, वो अपने लिए कोई फाइदा चाहता था, अब बाबा से बात करते करते, बार बार मनीश ये कहने लगता, बाबा जी आपके पास तो बहुत शक्तिया होंगी, हम बहुत गरीब हैं, हमें कुछ पैसे देने की तरकी भी लगा दो, अब वो बाबा हंसनी लगता, बाबा ने अपना नाम तक नहीं बताया था, और यही कहा था, मैं भटकता रहता हूँ, पैसों का स्वार्थ नहीं है मुझे, इसलिए मैं किसी को पैसों का कोई फाइदा भी नहीं करवा था, अब मनीश बहुत सारी चीज़े मांगता रहा, बाबा हर बार कह देता, मेरे पास ये भी नहीं है, वो भी नहीं है, अंत में मनीश बहुत ज़्यादा गुसा हो गया, मनीश कहने लगा, इतनी बद्बू सुंगने के बाद भी, आब मुझे कुछ नहीं दे रहे, कोई फाइदा ही करवा दीजिए, कोई आशिरवाद ही दे दीजिए, जिससे भविश्य में मेरा भला हो जाए, तो उस बाबा ने कहा, आशिरवाद कैसे दूँ, मैं कोई भी ऐसी चीज नहीं दे सकता, जो काम ना करे, मेरे आशिरवाद से तुम्हें, जादा कोई फाइदा होने वाला दे, तुम्हारा स्वार्थ कुछ अलग है, मेरे आशिरवाद से, तुम्हारी सहायता कुछ अलग होगी, मैं चाहूंगा कि भुष्य में तुम सफल हो जाओ, लेकिन तुम तो पैसे मांग रहे हो, कुछ और चीज़े मांग रहे हो, मनीश काफी गुस्सा हो गया, अब मनीश गुस्सा होकर कहने लगा, आप तो जूटे हैं, यहाँ पर गंदगी फैला रखी है, आप यहाँ बैठे रहते हैं, सभी बाबा पखंडी होते हैं, किसी ने मेरी कोई मदद रही की, आपके पास कोई शक्तियां होती नहीं है, जूटे फिरते रहते हैं, इसलिए लोगों को बेवकूफ बना कर, आप पैसों का पखंड करते हैं, अब उस बाबा को भी बुरा लगा था, अब उस बाबा ने अपनी जेब से एक पैंसिल निका ली, और सीधा मनीश की तरफ बढ़ा दी, मनीश ने हाथ आगे बढ़ाया पैंसिल को पकड़ लिया, अब बाबा कहने लगा, मैं तुम्हें यही दे सकता हूँ, यह काफी छोटी चीज है मेरे लिए, लेकिन तुम्हें काफी फाइदा दिला सकती है, इस पैंसिल से एक खास पेज पर कुछ लिखना, वो पेज पर जब तुम लिखोगे एक दिन में वो गायब हो जाएगा, लेकिन इस पैंसिल को एक जिन की चमड़ी से बनाया गया है, जो भी तुम लिखोगे वो सच हो जाएगा, लेकिन शब्दों का ध्यान, शब्दों का चुनाव सही करना, ध्यान से करना, और बाद में जब वो चीज तुमें मिल जाएगी, नीचे वो जिन भी इसी कलम से अपने आप कुछ लिख देगा, वो भी तुमसे कुछ मांगेगा, तुम स्वार्थी हो तो जिन भी स्वार्थी है, तुम कोई खास चीज मांगोगे, बड़े ध्यान से मांगना, क्योंकि वो जिन चतुर है, चतुराई से चीज देगा, और वो भी तुमसे चतुराई से मांगीगा, तो उससे ध्यान से डील करना, अब इसके बाद मनीश को उस बाब पर यकीन तो था नहीं, लेकिन चलो मुफ्त में कोई पैंसिल ही मिली है, अब इस पैंसिल को लेकर वो सीधा घर की तरफ निकल पड़ा, घर में आकर रात के वक्त वो पन्ना ढूडने लगा, पता तो लगा लें क्या सच ही तो नहीं, उसे यकीन तो नहीं था, क्योंकि वो बाबा को ढूंगी या जूठा समझने लगा था, और इतने बाबाओं के पास घूमने के बाद उसे लगने लगा था, ये चीजें नहीं होती हैं, आज इस बाबा से भी कुछ नहीं मिला, एक पैंसिल मिली है, वो भी अजीब सी सड़ी हुई जिससे स्मेल ला रही थी, बाबा कह रहा है, जिन की चमडी से बनी है, चलो देखते हैं, उसने एक ट्रंग से सफेद रंग का कागज निकाला, उसके पास तो इतने कम पैसे थे कि कोई खाली किताब तक नहीं थी, नोटबुक तक नहीं थी, कुछ नहीं था लिखने के लिए, खाली पन्ना पड़ा था सफेद, उसने वही उठा लिया, अब उसे लेकर वो पलंग पर बैठ गया, अब उसकी माँ पूछ रही थी क्या कर रहे हो, रात को लाइट क्यों जलाई हुई है, उसने माँ को मना कर दिया, मैं थोड़ा काम कर रहा हूँ, पड़ रहा हूँ, टेस्ट देना है उसकी तैयारी कर रहा हूँ, इसके बाद माँ अपने कमरे में चली गए, अब यहां मनीश सोचने लगा, मांगू तो क्या मांगू, चतुराई से मांग रहा है, उसने कहा चतुराई से ही मांगता हूँ, उसने उस पन्ने पर लिख दिया, मुझे धेर सारा पैसा पास में चाहिए, और यह लिखकर वो सोने के लिए चला गया, चलो देखते हैं, कल यह मिलता है या नहीं, और जैसे ही सुभए हुई, उसे समझ ही नहीं आया क्या हो गया, इस घर में वो किराये पर रह रहे थे, और यहां पर मालिक कहने लगा था, कोई और जादा किराया दे रहा है, इसलिए आपको यह घर छोड़ना होगा, अब यह निकलने को राजी नहीं थे, लेकिन जो नया इस घर में रहने के लिए आ रहा था, कोई वो अफसर था, इसलिए वो जादा दुगने पैसे दे रहा था, तो मालिक ने इन्हें जल्द बाजी में घर से निकाल दिया, अब सामान बाहर फैंक दिया था, वो पुलिस को भी नहीं बुला सकते थे, क्योंकि मकान मालिक काफी पैसे वाला था, काफी रुद्वे बाला था, वो क्या करते, वो घर ढूंडने लगे किराए का कोई और, ढूंडते ढूंडते उसके पिता ने एक और जगए घर ढूंड लिया, थोड़ा सड़क के किनारे ढूंडा था, लेकिन सस्ता मिल गया था, वही घर था, जो सस्ता था, और अच्छी जगए पर था, आसपास और भी कई दुकाने बनी हुई थी, वहाँ पर किराए पर मकान मिल गया था, उन्होंने सारा सामान शिफ्ट करवा दिया, अब सामान शिफ्ट करवाने के बाद, पूरा दिन सामान शिफ्ट करने में लग गया रात के आठ बजे उन्हें तब जाकर आराम मिला सही घर में सामान तो पहुंचा दिया था अभी सेट करना था एक दो दिन और लग जाते इसके बाद वहां उस पन्ने के नीचे अपने आप कुछ उभरा हुआ था तुमने मांगा था धेर सारे पैसे तुम्हारे करीब आ जाएं एक बैंक बिल्कुल इस दिवार के साथ सटा हुआ है पैसे तुम्हारे बहुत करीब आ चुके हैं ये पढ़ते ही मनीश भागता हुआ घर से बाहर गया सच में आसपास धेर सारी दुकाने थी और इस मकान के साथ एक बैंक लगा हुआ था अब बात तो सच साबित हो गई थी उसी जिन की धेर सारे पैसे उसके पास आ गए थी जिसे वो हाथ तक नहीं लगा सकता था अब इसके बाद वो दोबारा घर आ गया और रूनी लगा भाई ये पैंसिल तो सच्ची है कुछ देती जरूर है लेकिन ये जिन की पैंसिल बड़ी चतुर है कैसे समझदारी से चीज दी मेरी बात को ही इस तरह से फसाया कि बात भी सच्ची हो गई मेरे पास पैसे भी नहीं आए तुम मुझे डेड़ सो रोटी दो अब डेड़ सो रोटी मांगी थी उसे जिन ने शायद उसे जिन की कलम ने अब ये भी तो से देना था जैसा कि उस बाबा ने बताया था तुम कोई चीज मांगोगे वो भी कोई चीज मांगेगा वो तुम्हें चीज देगा ना नहीं कर सकता तुम भी उसे चीज दोगे तुम ना नहीं कर सकते वरना जिन्दगी परबाद हो जाएगी वो डरा सहमा सा मां से पूछने लगा मां आटा कितना पड़ा है मांने का जादा आटा नहीं है उसने का देड़ सो रूटियां बनानी है मां कहने लगी मैं नहीं बना सकती अब इतना आटा ही नहीं है और कौन से तुमारा दोस्त आने वाला है कौन से तुम भंडारा लगाने वाले हो जो देड़ सो रूटियां चाहिए वो भी रात को अब इसके बाद मनीश चुपचाप अपने कपरे में पहुँच गया अब वो क्या करता अब वो पैंसिल से लिखने लगा मैं नहीं दे सकता ये लिखते ही अक्षर अपने अब गायब होते जाते अब वो कुछ मांग नहीं रहा था बता रहा था इसलिए वो अक्षर लिखे नहीं जा रहे थे गायब होते जा रहे थे इसके बाद वो रात बहुत भायानक थी आसपास से आवाजे आते रही पलंग अपने आप हवा में उड़ता जमीन में किर जाता और बार बार पन्ने पर उभर जाता देड़ सो रूटियां उस पन्ने पर देड़ सो रूटियां उभर रहा था और ये उस जिन की कलम की डिमांड थी क्योंकि उसने भी उसका काम किया था अगले दिन अब मनीश के पास जितने पैसे थे उस सब पैसों से धेर सारा आटा लेकर आया मा मान नहीं रही थी, उसने बस खुद ही रोटियां बनाना शुरू कर दी डेर्ड सो रोटियां बनाई थी, उसे कई घंटे लग गये थे डेर्ड सो रोटियां बनाने के लिए क्योंकि मा तो मान नहीं रही थी, तो सारी रोटियां उसे ही बनाने थी और उसने रोटियां बनाई, वो ठक गया था, अब उनका सिलेंडर भी खत्महरे की कगार पर आ गया था, डेर्सो रोटियां बनाते, उनके पास छोटा सिलेंडर था, जो बड़ी मुश्किल से वो लेकर आते थे, चूला चलाते थे, और उनके बास लगडियां तक नहीं थे, अब 1.500 रूटियां बनाई, उसने एक कलम के पास रखी और एक जटके से गाया उस कलम ने पूरी 1.500 रूटियां खा ली थी जिनकी चमड़ी से बने हुई कलम, जिनकी शक्तियां रखे हुई थी इसके बाद उस रात, अब मनीश सोचने लगा, मांगू तो मांगू गया समझदारी से चीज मांगूगा, ऐसी चीज मांगूगा ताकि मेरा फाइदा हो और बाद में इसे देने में मुझे परेशानी ना हो, ये रूटियां मांगेगा और कुछ थोड़े ना मांगने वाला अब इसके बाद वो कई घंटे सूचता रहा और अंत में उसने निशकर्ष निकाला कि मैं ये मांगूगा मैं मांगूगा कि मेरे हाथ में दो लाख रुपे की गड़ी होनी चाहिए अब ये दो लाख की गड़ी हाथ में मांगी थी दिवार के पार नहीं, पास नहीं तो अब जिन्न क्या करता, उसने यही चीज वहां कागस पर लिख दी मुझे दो लाख रुपे की गड़ी अपने हाथ में चाहिए अब उस रात वहां पर कुछ नहीं उबरा था सुभह के छे बजे बाहर साइरन बजने लगे बाहर लोगों के चीखने की आवाज आने लगी, लोग भागने लगे अब वहां पर पुलिस के साइरन की आवाज आई तो बाहर निकल कर मनीश भी देखने लगा साथ वाला जो बैंक था ना, वहां किसी ने लूट मचाई थी और डुटेरे अभी बैंक के अंदर थे, वो भागने की कोशिश कर रहे थे बाहर पांच पुलिस वाले थे, जो उन्हें पकड़ने की कोशिश कर रहे थे बंदूके लेकर खड़े हुए थे, और वो सोच रहे थे कि वो चोर बाहर की तरफ निकलेंगे यानि कि एक ही तो दर्वाजा है, चोरों ने स्कीम कोई और लगा रखी थी चोरों ने बाहर पता लग गया, उन्हें की बाहर पुलिस वाले हैं, तो उन्होंने एक दिवार तोड़ना शुरू कर दिया अंदर जितने भी बंदख बना रखे थे, उन्हें एक कमरे में डाल दिया गया और दूसरी तरफ दिवार तोड़ने लगे अब ये जो दिवार तोड़ी थी, ये वही दिवार तोड़ी थी मनीश के घर की दिवार, और दिवार तोड़ते ही वो घर के अंदर अब मनीश भी घर की एक खिड़की से बाहर देख रहा था, तब ही दिवार से आवाज आने लगी और वो पूरी दिवार ढहा गई इस तरफ से चोर बाहर निकलना चाहते थे अब चोरों को देखकर वो बहुत ज़्यादा डर गया वो तो दिवार से सड़ गया उन चोरों ने मास्क बहन रखे थे उन्होंने अपना चेहरा नहीं दिखाया था और उनके हाथ में दो हजार की एक गड़ी यानि की दो लाक रुपए और उस गड़ी को पकड़े हुए एक चोर ने मनीश के हाथ में थमाई और कह दिया चुप रहना किसी को बताना मत ये कहकर वो तीनों चोर बाहर की तरफ भाग गए और पीछे से चीखों की आवाज चोरी धर गए चोरी धर गए और पुलिस वाले भी अब इस घर को भी घेर चुके थे एक घंटे मशक्का चली थी उसके बाद चोरों को पकड़ लिया गया था उसके बाद चोरों ने ये भी बता दिया कि पैसे की गड़ी अब एक लड़के के हाथ में पकड़ाई है मनीश के हाथ में दो लाग की गड़ी थी जो एक घंटे उसने पकड़े रखी थी जमीन तक पर नहीं रखी थी और पुलिस वाले उसके हाथ से उठा कर ले गए थे वो कुछ नहीं कर सकता था बात सच हो गई थी, दो लाख की गड़ी उसके हाथ में, लेकिन उसके बाद चली गई, अब मनीश रोता रहा, रोता रहा, और जब रात हुई उसे पता था, अब वो जिन भी मांगेगा, अब उस पन्ने के नीचे लिखा था, दो लाख रोपे की गड़ी तुमारे हाथ में तुम्हें मिल गई, अब जो मैं चाहता हूँ मुझे दो, इसके बाद थोड़ा समय लगा और नीचे उभरा, मुझे 25 लीटर गण्ने का रस चाहिए, और पास में एक नीबू निचोडने वाली थी, लोहे की नीबू निचोडने वाली अपने आप रकट हो गई थी, अब उस जिन्न की कलम ने लिखा था कि तुम इतने गण्ने लेकर आओ कि इस नीबू निचोडनी में छोटी छोटी गण्ने की पोरी डाल कर गण्ने का रस निकालो, 25 लीटर गण्ने का रस चाहिए, वो भी इस नीबू निचोडनी से निकला हुआ, गण्ने तुम्हें खरीदन अपने अब बेड धेलता रहा और बार बार वो लिख देता निकाल तो रहा हूं निकाल तो रहा हूं जल्दवाजी किसकी है। उस कलम ने पिया था, उस पैंसिल ने पिया था, तब जाकर उसकी प्यास शांत होई थी, अब मनीश समझ गया था, ये जो पैंसिल है ना, ये जिन की पैंसिल है, जिन की चमडी की पैंसिल और जिन से भी ज्यादा कुत्ती पैंसिल है, देती तो है, लेकिन चलाकी से देती है, इस्तेमाल नहीं कर होता जब मांगती है तो चला की कर नहीं सकते क्योंकि भूत प्रेतों की तरह डराना शुरू कर देती है अब उसके हाथ अकड चुके थे वो कोई काम भी नहीं कर पा रहा था इसके बाद वो सीधा पहुंचा उस बाबा के पास दूर से आता हुआ देख बाबा हासने लगा क्या हुआ पैंसिल देने के लिए आयो अब रोता रोता मनीश बाबा के पास गाया और पैंसिल दे कर कहने लगा ये पैंसिल ले लो मेरे किसी काम की नहीं कैसी जिन की चमडे की पैंसिल दी है मैं इसे क्या कर सकता हूँ तो बाबा ने कहा लालची इंसान जब स्वार्थ रखता है पैसे मांगता है तो वो जिन चालाग है तुमें वो चीज देता है जिसकी इस्तिमाल तुम नहीं कर सकते हैं तुम अगर बिना स्वार्थ के कोई चीज ऐसी मांगते तो वो भी तुमसे कुछ ना मांगता और खुश होकर तुम्हें दुग ना देता। कभी कोशिश तो करके देखो, बिना स्वार्थ के जी कर देखो, तुम्हें सब कुछ मिलेगा, और ये जिन तुम्हारा साथ देगा, अब इसके बाद मनीश ने कहा, तो मैं वादा करता हूँ, एक बार इस पैंसिल का इस्तिमाल और करूँगा, ये पैंसिल आपको दे कर अंत में उसने उस पेपर पर लिखा, मैं सरकारी नौकरी चाहता, लेकिन मैं किसी की छीन कर सरकारी नौकरी नहीं चाहता, मैं चाहता हूँ कि मेरी मेहनत का फल मुझे मिले, सरकारी नौकरी मिले, और मैं जो पैसे कमाऊंगा उससे भला करना चाहता हूँ, अब ये लिखा उसके बाद उसी शाम उसे दोस्तों के फोन आये थे तुम्हारी सरकारी नौकरी लग गए उस लिस्ट में जो सरकारी गैजटेड लिस्ट निकल रही थी उसने धेर सारे फॉर्म भरे थे उसमें से एक में उसकी सरकारी नौकरी लग गए थे अंत में उसे वो मिल गया था जो वो चाहता था बिना स्वार्थ के और वो बहुत ज़ादा खुश भी था और उसके अंदर एक डर भी था अब शाम को जब ये कलम मांगेगी तो क्या मांगेगी अब फिर से वो गन्य का रस ना मांगे जो नीमू निचोड़नी से निकाला है भाई 25 लीटर गन्य का रस निकाल अब बाबा बचाएंगे मेरा काम तो बन गया है लेकिन कुछ ऐसा ना लिखा हो जो मैं कर ना पाऊँ अब टांगों से ना कुछ करवा दे कोई भगा ना दे 50-60 किलो मीटर मेरी टांगे ही तूट जाएं अब बाबा के पास पहुँच गया वो मनीश बाबा के सामने कहने लगा ये पैंसिल ले लो बाबा कहने लगा पैंसिल तो मैं ले लो लेकिन ये पैंसिल का रंग बदला बदला लग रहा है इस पैंसिल ने जो काम कहा है वो नहीं माना है तुमने वो किया नहीं है तुमने अब मनीश सर जुकाए हुए कहने लगा कोई ऐसा काम ना हो जो मैं कर ना पाऊ, मामा ने पूछा, क्या मांगा था तुमने, पहले ये बता, तो उसने सब सच सच बता दिया, मैंने सरकारी नौकरी मांगी, लेकिन मैं किसी की छीन कर नहीं मांगा, मैंने धेर सारे टेस्ट दिये है, मैं पढ़ने में बहुत अच्छा हूँ, बस सरकारी नौकरी लग नहीं रही थी, शाद मेरी किस्मत में नहीं थी, मैंने इससे मांगा, सरकारी नौकरी लग जाए, मैं इसे भला करना चाहता हूँ, मैं लोगों का भला करना चाहता हूँ, परिवार का भला करना चाहता हूँ, चार पैसे आएंगी तो मैं अच्छा ही करूँगा लेकिन अब मुझे डर लग रहा है कि स्पैंसिल ने क्या मांगा होगा कल की उंगलियां अकड़ी पड़ी है मेरी अब कुछ और नहीं कर सकता बाबा हसने लगा आखरी चीज पढ़ तो लो अब मनीश ने डरते डरते वोपन ना खोला और उसमें लिखा हुआ था तुम्हारे पसंद की चीज तुम्हें मिल गई अब मेरी पसंद की दो सरकारी नौकरी लग चुकी है तुम्हारी धेर सारे पैसे कमाओगे पैसों का इस्तिमाल अच्छा करना गरीब बच्चों को थोड़ा खाना खेला दिया करना किसी को भूखा रहने मत देना बस छोटा सा काम है अब इस काम को देखकर बहुत ज़्यादा खुश हो गया था मनीश भी क्योंकि मनीश भी तो यही करना चाहता था अपने गाओं में जो गरीब बच्चे थे वो कुछ ही थे लेकिन वो उनकी साथ भला करना चाहता था इसलिए वो पैसे चाहता था इसलिए वो अमीर होना चाहता था उनकी भला ही कर सके उसका अपना स्वार्थ भी था वो अमीर होना चाहता था चीजे खरीदना चाहता था लेकिन भला भी करना चाहता था अब वो जिन्नी की कलम भी वही चाहती थी वो भी भला ही चाहती थी ये बात सुनकर मनीश बहुत ज़्यादा खुश क्योंकि उसकी पसंद का ही काम मिला था उसने बाबा का धन्यवाद किया और उस पैंसिल को भी वही रख दिया क्योंकि उसे लग रहा था कल मुझे लाला चाहेगी मैं पैंसिल का कोई न कोई गलत इस्तिमाल करूँगा और फंस जाऊँगा शुक्र है कि उसने उस बैंक में नहीं फसाया कहीं फसादिया होता तो कहीं और ही पहुँच जाता इसके बाद मनीश वसरकारी नौकरी करने लगा कुछ पैसे उससे निकालता और गाउं के गरी बच्चों की मदद करता उन्हें पढ़ने में मदद करता खानी पीने में मदद करता और गाउं की चीजे बनाता शायद इससे वो पैंसिल भी खुश होगी उससे भविश्य का पता होगा कि ये क्या करने वाला है अब इस काानी से मनीश ने ये तो सीख लिया कि शैतानी शक्तियों का भी सही इस्तिमाल किया जा सकता है लेकिन आपकी सोच अच्छी होनी चाहिए अगर आपकी सोच में लालच और स्वार था गया तो वो भी ऐसा ऐसा दंड देते हैं कि आप समझ नहीं पाते दस दिन लगे थे उसकी उंगलियत तब जाकर सिधी हुई थी ऐसे काम करता था आपको ये कहानी कैसी लगी ये एक जिन्निकी पैंसिल की काफी अतरंगी सी कहानी थी शायद आपने कभी सुनी नहीं होगी आपको ये कहानी कैसी लगी प्लीज कोमेंट्स में ज़रूर बताएं अगर आपको ऐसी कहानी या सुनना पसंद है तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें वीडियोस देखें धेर सारी वीडियोस पड़ी हैं उन्हें चेक आउट करें आपको ज़रूर पसंद आएंगी तो मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए डरती रहें